नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
jac board 20 अप्रैल को जारी करेगा मैट्रिक का रिजल्ट। जैक द्वारा आयोजित मैट्रिक की परीक्षा का रिजल्ट 20 अप्रैल को जारी किया जाएगा। इसे लेकर जैक ने सारी तैयारियां पूरी कर ली है। मैट्रिक परीक्षा की कॉपियों की जांच का कार्य भी पूरा हो गया है। मार्क्स फाइल भी तैयार कर ली गई है। यह जानकारी जैक की ओर से स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव को दी गई है। जैक सचिव सच्चिदानंद तिग्गा ने बताया है कि 20 अप्रैल को मैट्रिक परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। वहीं इंटर परीक्षा की कॉपियों की जांच का कार्य अभी कुछ जिलों में पूरा नहीं हो सका है। इस कारण इंटर की परीक्षा का रिजल्ट मैट्रिक के साथ नहीं जारी होगा। इंटर का रिजल्ट 17 मई के आसपास जारी होने की संभावना है। बता दें, इस बार मार्क्स फाइल तैयार करने में उच्च तकनीक का इस्तेमाल किया गया है, जिसका लाभ रिजल्ट तैयार करने में मिल रहा है। जमशेदपुर में विवेकानंद हाई स्कूल में चल रहे मूल्यांकन केंद्र पर अब तक सत्ताईस कॉपियों का मूल्यांकन कार्य नहीं हो सका है। इसमें अंग्रेजी की कॉपियां शामिल हैं। इसके साथ ही अन्य सभी विषयों की कॉपियों की जांच हो चुकी है। रामनवमी को लेकर हाई लेवल मीटिंग, गृह सचिव डीजीपी हुए शामिल। रामनवमी के दौरान सुरक्षा व्यवस्था को लेकर शनिवार को हाई लेवल मीटिंग हुई। गृह सचिव वंदना दादेल की अध्यक्षता में हुई बैठक में झारखंड के डीजीपी अजय कुमार सिंह के साथ साथ मुख्यालय के वरीय पुलिस के अधिकारी और जिले के डीसी एसपी मौजूद रहे। इस दौरान 15 महत्वपूर्ण बिंदुओं पर समीक्षा की गई, जिनमें पिछले तीन सालों में रामनवमी के दौरान दर्ज कांड और उनके विरुद्ध की गई कार्रवाई पर चर्चा हुई है। रामनवमी पर्व 2024 के अवसर पर की गई निरोधात्मक कार्रवाई, रामनवमी जुलूस अखाड़ों की संख्या, जुलूस की तिथि और जुलूस प्रारंभ से समाप्ति तक की अवधि, जुलूस मार्गों का भौतिक सत्यापन, जुलूस मार्गों में पड़ने वाले संवेदनशील स्थानों पर की गई सुरक्षात्मक कार्रवाई की समीक्षा की गई। साथ ही संयुक्त नियंत्रण कक्ष, आपातकालीन योजना, पुलिस बलों, दंडाधिकारी की उपलब्धता और प्रतिनियुक्ति, शांति समिति की बैठक की अद्यतन स्थिति, डीजे और साउंड सिस्टम द्वारा उत्तेजक गानों के प्रयोग पर नियंत्रण, जुलूस के दौरान चिकित्सा सुविधा, जुलूस की वीडियोग्राफी ड्रोन द्वारा एरियल सर्विस लाइन्स की व्यवस्था, धार्मिक स्थानों की मॉनिटरिंग को लेकर समीक्षा की गई है। विकास विरोधी भाजपा को उखाड़ना ही उद्देश्य, Cm champai Soren. झारखंड के मुख्यमंत्री चंपई सोरेन शनिवार को अपने गृह जिला सरायकेला खरसावां में थे। गम्हरिया में उन्होंने भारतीय जनता पार्टी को विकास विरोधी और तानाशाही सरकार करार दिया है। चंपई सोरेन ने कहा है कि तानाशाही भाजपा सरकार को उखाड़ना ही महागठबंधन का उद्देश्य है। उन्होंने कहा है कि मोदी की गारंटी कहकर लोगों को गुमराह करने वाली भाजपा ने झारखंड की जनता से दगाबाजी की है। यही वजह है कि लोकसभा चुनाव 2024 में झारखंड में भाजपा का खाता भी नहीं खुलेगा। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने गम्हरिया में आयोजित बूथ संवाद कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा है कि झारखंड मुक्ति मोर्चा और उसके सहयोगी दलों के गठबंधन इंडिया को जीतने के लिए जमीनी स्तर पर काम शुरू कर दे, भाजपा को हराने के लिए जुट जाएं।
बोकारो के खुद्दी बेड़ा में घुसा बत्तीस हाथियों का झुंड। Jharkhand के बोकारो ज़िले के कसमार प्रखंड के हिसिम व खुद्दी बेड़ा गाँव में शनिवार को दिन दहाड़े हाथियों के एक झुंड के घुस जाने से अफरा तफरी मच गई है। झुंड में लगभग बत्तीस हाथी शामिल हैं, जो अलग अलग टुकड़ी में बटे हुए हैं। इस दौरान हाथियों के झुंड ने खुद्दी बेड़ा समेत आसपास के गाँवों में कई ग्रामीणों के गेहूँ व अन्य फ़सलों को रौंद कर बर्बाद कर दिया है। जानकारी के अनुसार हाथियों का झुंड हिसिम, केंदला व सेवाती के घने जंगल से होते हुए सुबह करीब नौ बजे गाँव में प्रवेश कर गया है। कुछ देर बाद ही झुंड खुद्दी बेड़ा पहुँच गए एवं गाँव के किनारे खेती में लगे फ़सलों को रौंदना शुरू कर दिया। खुद्दी बेड़ा के छोटू राम महतो, राजन महतो ने बताया है कि फ़सल को रौंद कर चौपट कर दिया है। गिरिडीह में अपराध की योजना बना रहे अपराधी को पुलिस ने दबोचा। Jharkhand के गिरिडीह में खुखरा थाना की पुलिस ने बरियारपुर में शनिवार को छापेमारी कर आपराधिक घटना को अंजाम देने की योजना बना रहे एक अपराधी को पिस्टल व दो गोलियों के साथ गिरफ़्तार किया है। गिरफ़्तार अपराधी बरियातू का रहने वाला इजराइल अंसारी उर्फ़ इजराइल अंसारी है। इस आशय की जानकारी गिरिडीह के एसपी दीपक कुमार शर्मा ने दी है। गिरिडीह एसपी ने बताया कि खुखरा थाना पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि थाना क्षेत्र के बरियारपुर में एक अपराधी किसी बड़ी घटना को अंजाम देने के फिराक में है और अपने घर पर हथियार एवं गोली रखा हुआ है। सूचना के सत्यापन के लिए वरीय पदाधिकारी के निर्देशानुसार छापेमारी दल का गठन कर विधिवत कार्रवाई करने के लिए पुलिस की टीम जैसे ही बरियारपुर पहुँची तो वहाँ पर बैठा हुआ एक संदिग्ध व्यक्ति पुलिस को देखकर भागने लगा। इसके बाद पुलिस की टीम ने उस युवक को खदेड़ कर पकड़ लिया है। बैसाखी पर गिरिडीह के प्रधान गुरुद्वारा में उमड़े श्रद्धालु। बैसाखी पर्व को लेकर गिरिडीह के स्टेशन रोड स्थित गुरुद्वारा गुरु सिंह सभा में शनिवार को भव्य कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस दौरान गुरुद्वारा की आकर्षक साज सजा की गई थी। गुरु ग्रंथ साहिब को भी काफ़ी अच्छे ढंग से सजाया गया था। इस दौरान देहरादून के भाई हरप्रीत सिंह और उनकी टीम ने शब्द कीर्तन प्रस्तुत किए हैं। खालसा पंथ के 335वें स्थापना दिवस को लेकर गुरुद्वारा गुरु सिंह सभा में 12 अप्रैल से चल रहे अखंड पाठ का समापन शनिवार को हुआ। सीआईएसएफ का बोर्ड लगाकर बोलेरो से अवैध शराब की तस्करी। बोकारो में अवैध शराब के धंधेबाजों ने शराब तस्करी के लिए सीआईएसएफ के नाम का इस्तेमाल किया है। बोलेरो पर सीआईएसएफ का बोर्ड लगाकर धड़ेल से अवैध शराब तस्करी की जा रही थी। छापेमारी कर बड़ी मात्रा में विदेशी शराब बरामद की गई है। सहायक आयुक्त उत्पाद उमाशंकर सिंह को मिली जानकारी के अनुसार गुप्त सूचना पर शनिवार को निरीक्षक उत्पाद सदर संदीप देव के नेतृत्व में छापेमारी दल का गठन किया गया। उत्पाद दल व बालीडीह ओपी पुलिस बल द्वारा संयुक्त रूप से मोहनपुर गाँव में प्रदीप मंडल के घर पर छापेमारी की गई।
व्यापारियों पर लाठीचार्ज के दोषियों पर हो कार्रवाई, राज्यपाल से की मांग। सरायकेला खरसावां जिले के चेंबर अध्यक्ष प्रेमचंद्र अग्रवाल ने कहा है कि व्यापारियों पर जेएनसी अधिकारियों द्वारा कर्मचारियों के द्वारा अतिक्रमण हटाने के दौरान की गई बर्बरतापूर्वक लाठीचार्ज की वे कड़ी निंदा करते हैं। इस प्रकार की कार्रवाई किसी भी स्थिति में स्वीकार नहीं है। उन्होंने कहा है कि लाठीचार्ज के दौरान राहगीरों को भी नहीं बख्शा गया। चेंबर इस लाठीचार्ज का पुरजोर विरोध करता है। महासचिव मनोज कुमार चौधरी ने राज्यपाल से दोषियों पर कार्रवाई की मांग की है। वहीं सचिव आकाश अग्रवाल ने इसे दुर्भावनापूर्ण कार्रवाई बताया है। महासचिव मनोज कुमार चौधरी ने राज्यपाल से मांग किया है कि इस घटना की त्वरित जांच करते हुए इसके लिए जिम्मेदार अधिकारियों पर कार्रवाई की जाए। उन्होंने कहा है कि व्यापारी राष्ट्र एवं राज्य के सर्वांगीण विकास के लिए करों का भुगतान कर अपना व्यापार करते हैं और उनके खिलाफ इस तरह की कार्रवाई अत्यंत ही निंदनीय है। देवघर में कल्याण विभाग को नहीं मिले आदिवासी अभ्यर्थी। वित्तीय वर्ष 2023-24 में कल्याण विभाग को छात्रवृत्ति देने के लिए देवघर में आदिवासी अभ्यर्थी नहीं मिल रहे हैं। इस कारण कल्याण विभाग को प्राप्त डेढ़ करोड़ रुपए सरेंडर हो गया है। कल्याण विभाग को यह राशि मार्च में प्राप्त हुई थी, लेकिन छात्रवृत्ति के लिए आदिवासी छात्रों का एक भी आवेदन नहीं आया। बता दें, विभाग के अनुसार मान्यता प्राप्त जितने शिक्षण संस्थानों से आदिवासी छात्र छात्राओं की सूची कल्याण विभाग कार्यालय को प्राप्त हुई थी, उस संस्थानों के आदिवासी छात्रों को बैंक खाते में छात्रवृत्ति की राशि ट्रांसफर कर दी गई है। बची हुई राशि डेढ़ करोड़ रुपए के लिए अतिरिक्त आदिवासी छात्रों की सूची शैक्षणिक संस्थानों से नहीं आई, जिस कारण राशि को सरेंडर करना पड़ा है। नाबालिग से गैंगरेप मामले में मुख्य आरोपी गिरफ्तार। साहेबगंज के बरहेट थाना की 14 वर्षीय नाबालिग के साथ हुए गैंगरेप के बाद आत्महत्या कर लिए जाने के मामले में मृतका के पिता की लिखित शिकायत पर बरहेट थाना पुलिस ने धारा तीन सौ छिहत्तर, तीन सौ छह पोस्को एक्ट व चौंतीस भादवीय के तहत कांड संख्या सैंतीस बाई चौबीस दर्ज करते हुए मुख्य आरोपी अकबर अंसारी के अलावे घटना में शामिल उनके दो अन्य सहयोगियों को भी गिरफ्तार किया है। अन्य की गिरफ्तारी के लिए बरहड़वा एसडीपीओ मंगल सिंह जामुदा के नेतृत्व में बरहेट थाना प्रभारी पवन कुमार के द्वारा क्षेत्र में लगातार छापेमारी की जा रही है। पलामू में वीडियो बनाने का विरोध करने पर लाठी डंडे से पीटा। पलामू के छतरपुर थाना क्षेत्र के चीरू गांव के चहलथान में मटकोड़वा के दौरान डांस करते जा रही महिलाओं का वीडियो बनाने का विरोध करने पर मनचले युवक ने हमला कर दिया है। लाठी डंडे से मारकर कई महिलाओं को घायल कर दिया। घायल सोनी देवी ने बताया है कि उसके भाई की शादी के मटकोड़वा में घर की महिलाएं डांस करते हुए जा रही थी। इसी दौरान गांव के यादव टोला के युवक डांस करती लड़कियों का वीडियो बनाने लगा, जिसका विरोध करने पर उन युवकों ने लाठी डंडे से हमला कर दिया। मारपीट में सोनी देवी, सोनाली कुमारी, पूनम कुमारी गंभीर रूप से घायल हैं।
सरजू राय ने ढुल्लू महतो पर साधा निशाना, कहा मजदूरों का पैसा भी रंगदारी के तौर पर रख लेते हैं। दामोदर बचाओ आंदोलन के प्रणेता सह पूर्वी जमशेदपुर के निर्दलीय विधायक सरजू राय शनिवार को बोकारो पहुँचे। सिटी सेंटर स्थित एक निजी होटल में पत्रकारों से बात करते हुए सरजू राय ने बागमारा विधायक सह धनबाद लोकसभा से भाजपा प्रत्याशी ढुल्लू महतो पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा है कि भाजपा ने जिस प्रत्याशी को धनबाद लोकसभा से उतारा है, उन पर 50 मुकदमे दर्ज हैं। चार मामलों में सजा मिल चुकी है, दो पर सुनवाई चल रही है, ईडी की जाँच भी चल रही है। भाजपा प्रत्याशी न सिर्फ कोयला व्यवसायियों से रंगदारी लेते हैं, बल्कि मजदूरों का पैसा भी रंगदारी के तौर पर रख लेते हैं। बता दें, सरजू राय ने कहा है कि डीओ होल्डर से प्रति टन अठारह सौ रुपये रंगदारी लिया जाता है, वहीं 2018 में यह आठ सौ रुपये प्रति टन था। 25 अप्रैल तक वोटर लिस्ट में नाम दर्ज करा सकते हैं मतदाता। लोकसभा चुनाव में मतदान प्रतिशत बढ़ाने एवं ज़्यादा से ज़्यादा मतदाताओं को जागरूक करने के लिए स्वापी टीम की ओर से लगातार जिले में विभिन्न तरह के कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। इसी कड़ी में गुरुवार को समाहरणालय परिसर से मतदाता जागरूकता वाहन रवाना किया गया। जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा, नोडल पदाधिकारी स्वापी कोषांग निदेशक कुमार यादव एवं उप निर्वाचन पदाधिकारी विवेक कुमार सुमन ने हरी झंडी दिखाकर प्रचार वाहन को रवाना किया। प्रचार वाहन के माध्यम से रांची लोकसभा क्षेत्र के मतदाताओं को चुनाव आयोग द्वारा तैयार किए गए विभिन्न गीतों से जागरूक किया गया। इन्होंने यह भी बताया है कि अगर किसी मतदाता को अपना नाम वोटर लिस्ट में शामिल करवाना है तो वे 25 अप्रैल तक वोटर लिस्ट में अपना नाम दर्ज करा सकते हैं। खदानों ने भर दी Jharkhand सरकार की झोली। Jharkhand में खान एवं खदानों से सरकार को करोड़ों का राजस्व प्राप्त हुआ है और पहली बार यह आंकड़ा दस हजार करोड़ के ऊपर गया है। राज्य सरकार का खजाना तो जरूर भरा है, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इन इलाकों में राजस्व की वसूली अधिक हुई है, जहां ईडी लगातार कैंप कर रही थी और ईडी पैसों की लेन देन पर कड़ी निगरानी रख रही थी। इसके साथ ही जिन जिलों में पहले नाम मात्र का राजस्व प्राप्त होता था, उन्हीं जिलों में लक्ष्य की तुलना में डेढ़ से दो गुना तक राजस्व प्राप्त हुआ है। Jharkhand में विभिन्न जिलों में अलग अलग प्रकार के खदानों से राजस्व प्राप्ति में पिछले वर्ष की तुलना में 500 करोड़ रुपए से अधिक की राशि प्राप्त हुई है। गर्मी बढ़ते ही बिजली चोरी में इजाफा, 16 पर एफआईआर दर्ज। चैत्र मास में गर्मी क्या बढ़ी कि राजधानी में बिजली चोरी का खेल शुरू हो गया है। सिर्फ एक दिन में शहर के अलग अलग इलाकों में रहने वाले 16 लोगों पर बिजली चोरी करने की प्राथमिकी दर्ज की गई है। किसी व्यक्ति के द्वारा स्मार्ट मीटर में बाईपास लाइन लेकर चोरी करने का मामला है तो किसी पर टोका फंसाकर चोरी करने का मामला दर्ज है। वहीं कई लोगों तो ऐसे भी हैं जिनके घर में बिजली का बिल बकाया होने पर बिजली काट दी गई, फिर भी वे टोका लगाकर बिजली चोरी कर रहे हैं। छापेमारी करने वाली टीम भी किसी किसी इलाके में छापेमारी कर रही है। छापेमारी का स्तर बढ़ेगा तो बिजली चोरी के कई और मामले सामने आएँगे।
नाबालिग किरनी बिरहोर की मौत पर एनएचआरसी सख्त। हजारीबाग के केरेडारी प्रखंड में एनटीपीसी के चट्टी बरियातू कोल परियोजना में कोयला खनन स्थल के समीप बीमारी से हुई नाबालिग किरनी बिरहोर की मौत के मामले में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने मामला दर्ज कर संज्ञान ले लिया है। आयोग इस पूरे प्रकरण में हजारीबाग की डीसी नैसी सहाय से आठ सप्ताह के भीतर कार्रवाई कर इससे संबंधित रिपोर्ट देने को कहा है। किरनी बिरहोर की मौत का मामला सामाजिक कार्यकर्ता मंटू सोनी ने उठाया था और इसकी शिकायत राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग में की गई थी। मंटू सोनी ने अपने शिकायत में लिखा था कि एनटीपीसी के चट्टी बरियातू कोयल खनन परियोजना के महज कुछ ही दूरी पर लुप्त प्राय आदिम जनजाति बिरहोर समुदाय की एक बस्ती है, जहां एनटीपीसी के माध्यम से खनन कार्य किया जा रहा है। रामनवमी जुलूस पर ड्रोन से नजर रखेगी पुलिस। रामनवमी पर्व पर विधि व्यवस्था के मुद्दे पर गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग की प्रधान सचिव वंदना दादेल व डीजीपी अजय कुमार सिंह ने शनिवार को प्रोजेक्ट भवन स्थित सभागार में वरीय पदाधिकारियों के साथ संयुक्त बैठक की है। इस बैठक में सभी जिलों के DC, SSP, SP video conferencing से उपस्थित रहे। बैठक में सभी पदाधिकारियों को यह निर्देश दिया गया है कि रामनवमी जुलूस पर ड्रोन से नजर रखेंगे। धार्मिक स्थलों की सुरक्षा भी पुख्ता होगी। विगत तीन वर्षों में रामनवमी के दौरान दर्ज कांड व उसके विरोध की गई कार्रवाई से भी अधिकारी अवगत हुए हैं। ढोंगी नहीं असली सनातनी, जेएमएम ने बीजेपी पर कसा तंज। भाजपा के आरोपों पर राज्य में सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने पलटवार किया है। महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि उलगुलान रैली में ढोंगी नहीं असली सनातनी हिस्सा लेंगे। भाजपा को आदिवासियों की चिंता नहीं है, भाजपा जंगल में कारपोरेट घरानों का प्रवेश करा रही है। सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि सदन से ध्वनि मत से आदिवासी सरना धर्म कोड पारित करके भेजा गया, मगर केंद्र सरकार ने उसे वापस कर दिया। अब केंद्र सरकार की नजर सरंडा के जंगलों पर है। उन्होंने कहा है कि आदिवासियों के इन इश्यू पर भाजपा खामोश है, उसे जवाब देना चाहिए। वहीं सरहुल की झांकियों में हेमंत सोरेन की तस्वीरों प्रदर्शित करने को लेकर उन्होंने कहा है कि कितनी भी प्राथमिकी दर्ज हो जाए, लेकिन आक्रोश को ये दबा नहीं पाएंगे। गृह प्रवेश के निमंत्रण कार्ड पर लिखवाया मोदी को करे वोट, मामला दर्ज। Jharkhand के रामगढ़ में एक व्यक्ति को अपने नए घर के गृह प्रवेश निमंत्रण पत्र पर वोट देने से संबंधित एक लाइन लिखवाना भारी पड़ गया है। अब वह चुनाव आयोग के नोटिस और कानूनी परेशानी का सामना कर रहे हैं। बता दें, कार्ड पर प्रिंट था राष्ट्रहित में मोदी को वोट करे। 27 मार्च को गृह प्रवेश था। गृह प्रवेश के बाद निमंत्रण पत्र इंटरनेट मीडिया पर प्रसारित हुआ, तब चुनाव आयोग ने मामले का स्वतः संज्ञान लिया है। आयोग की शिकायत पर रामगढ़ के रजरप्पा थाने में पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है। आरोपित पूरन कुशवाहा के विरुद्ध पुलिस ने आदर्श आचार संहिता उल्लंघन के मामले में आईपीसी 1860 की धारा 188 तथा लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा एक सौ सत्ताईस ए के तहत प्राथमिकी दर्ज की गई है।
कांग्रेस गठबंधन के पास न कोई राष्ट्रीय चेहरा और न कोई संकल्प, सुदेश महतो। कांग्रेस गठबंधन के पास न कोई राष्ट्रीय चेहरा और न कोई राष्ट्रीय संकल्प है। कांग्रेस जेएमएम गठबंधन का कोई आधार ही नहीं है। जातीय ध्रुवीकरण इनकी प्राथमिकता है। इस गठबंधन ने समाज को ठगने का काम किया है, जबकि एनडीए राज्य और राष्ट्र के हितों में काम करने के लिए प्रतिबद्ध रखा है। उक्त बातें पार्टी अध्यक्ष सुदेश कुमार महतो ने शिवम बैंक्वेट हॉल हरनगंज में आयोजित हजारीबाग लोकसभा स्तरीय ग्राम प्रभारी सम्मेलन में कही। वहीं इस सम्मेलन में लोकसभा क्षेत्र के सभी केंद्रीय पदाधिकारी, केंद्रीय सदस्य, जिला कमेटी, जिला के सभी प्रखंड प्रभारी एवं हजारीबाग लोकसभा क्षेत्र के सभी इकाइयों के प्रखंड अध्यक्ष, सचिव तथा पंचायत एवं ग्राम प्रभारियों ने हिस्सा लिया है। हजारीबाग से 128 टन अवैध कोयला जब्त। हजारीबाग डीएफओ सबा आलम अंसारी के निर्देश पर अवैध कोयला उत्खनन एवं कारोबार को लेकर वन विभाग की टीम ने बड़का गांव में सघन छापेमारी की है। टीम का नेतृत्व एसीएफ अविनाश कुमार परमार एवं बड़का गांव रेंजर कमलेश सिंह कर रहे थे। छापेमारी के दौरान इंदिरा पसेरिया में संचालित अवैध कोयला खदान से कोयला उत्खनन कर लुरुंग वन भूमि पर दो लोडिंग पॉइंट पर भंडारित 128 टन अवैध कोयला जब्त किया गया। जब्त कोयले को 22 ट्रैक्टर व एक हाईवा में लोड कर बड़का गांव वन विश्रामागार लाया गया। रांची जिला प्रशासन का अल्टीमेटम, हथियार जमा करे। रांची जिला प्रशासन ने स्वतंत्र, निष्पक्ष एवं भयमुक्त तरीके से लोकसभा चुनाव संपन्न कराने के लिए लाइसेंसी हथियार धारकों को 24 घंटे का अल्टीमेटम दिया है। उन्होंने कहा है कि अगर तय समय सीमा के अंदर हथियार जमा नहीं किया गया तो हथियार का लाइसेंस कैंसिल या निलंबित कर दिया जाएगा। जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा ने निर्धारित तिथि के अंदर हथियार जमा नहीं करने वालों को चिन्हित करते हुए कार्रवाई करने का निर्देश दिया। बताते चले कि पिछले माह 30 मार्च तक हथियार का सत्यापन किया जाना था, लेकिन 3417 लाइसेंसधारियों में से मात्र 50 फीसदी ने हथियार का सत्यापन कराया था। पलामू लोकसभा से ममता भुइयां ने बनाई रणनीति। पलामू लोकसभा सीट से रायत ने ममता भुइयां को अपना प्रत्याशी बनाया है। प्रत्याशी घोषित होने के बाद राष्ट्रीय जनता दल ने पलामू में चुनावी रणनीति बनाना शुरू कर दिया है। पार्टी चाहती है कि पलामू लोकसभा क्षेत्र में सभा के लिए कई स्टार प्रचारकों की सभा हो, इसके लिए तैयारी की जा रही है। पार्टी सूत्रों के अनुसार पलामू लोकसभा क्षेत्र में राष्ट्रीय जनता दल लालू प्रसाद यादव, तेजस्वी यादव, तेज प्रताप यादव समेत कई दिग्गजों की सभा चाहता है। राष्ट्रीय जनता दल के पलामू जिला अध्यक्ष मोहन विश्वकर्मा ने बताया है कि पार्टी मजबूती के साथ पलामू लोकसभा क्षेत्र में चुनाव की तैयारी कर रही है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स पर अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.